हेलो स्टूडेंट्स तो यूपी बोर्ड ने क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस जारी कर दिया है तीस परसेंट कम करके मतलब आपके board exam 2023 में जो आपका पेपर होंगे ट्वेल्थ के, उसमें आपको सिर्फ सेवेंटी परसेंट सिलेबस ही पढ़ना है, तीस परसेंट नहीं पढ़ना है। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सामान्य हिंदी की, ठीक है। सामान्य हिंदी और हिंदी का सिलेबस अलग अलग है, ठीक है। अगर आपके पास साइंस साइड है तो आपके सामान्य हिंदी होगी, और अगर आपके पास आर्ट साइड है तो शायद आपके पास हिंदी होगी, या सामान्य हिंदी कह नहीं सकते। तो हिंदी और सामान्य हिंदी में फ़र्क देखिएगा। सामान्य हिंदी की वीडियो हम ये बना रहे हैं और हिंदी की वीडियो जो है हमने बना दी है, प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा। तो कौन कौन से चैप्टर्स पर आपको नहीं पढ़ना है वो बात करेंगे तीस परसेंट के अकॉर्डिंग, और कौन कौन से आपको पढ़ने हैं उसकी बात करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो जो चैप्टर आपको इस बार नहीं पढ़ने हैं तीस परसेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है, क्लास ट्वेल्थ में। तो सबसे पहले काव्य की ही हम बात कर लेते हैं। तो काव्य में आपको मतलब गद्य में आपको ये नहीं पढ़ने दो चैप्टर, कन्हैयालाल मिश्र का प्रभाकर रॉबर्ट नर्सिंग होम में और हरिशंकर परसाई का निंदा रस। तो ये दोनों चैप्टर आपको इस बार नहीं पढ़ने हैं। उसके बाद काव्य में बात करें, काव्य में आपको चार चैप्टर इस बार हटा दिए गए हैं। मैथिली शरणगुप्त के गीत, जयशंकर प्रसाद के गीत, सुमित्रा नंदन पंत का परिवर्तन, रामधारी सिंह दिनकर का पुरूरवा और उर्वशी। तो ये चारों चैप्टर आपको इस बार अपने सिलेबस से काट देने हैं या आपको नहीं पढ़ने हैं। कथा साहित्य में आपको सिर्फ जो एक चैप्टर है वो हटा है, शिवानी लाटी, ये आपको नहीं पढ़ना। संस्कृत में आपको भोजस्य दार्ढ्यम ये नहीं पढ़ना है। संस्कृत व्याकरण में आपको संज्ञा, राजन, जगत और सरित की ये हटा देना सिलेबस से, आपने नहीं पढ़ना। सर्वनाम में सर्व इदम यद ये नहीं पढ़ने। काव्य सौंदर्य के तत्व में भ्रांतिमान और संदेह ये नहीं पढ़ना है। तो ये जितना आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है तो ये सब आपको जो है इस बार अपने सिलेबस से आउट कर देना है, ठीक है। मैं फिर काट देता हूँ इसको, इतना इतना जो है आपके सिलेबस से आउट हो चुका है। बाकी जो बचा है वो आपको पढ़ना है। अब आपको बता देते हैं हम कि आप क्या क्या बचा हुआ है। सौ नंबर का आपका पेपर होगा कुछ इस तरह से, ठीक है। ये पेपर पैटर्न है, इस तरह से आपका पेपर आएगा, खंड का और खंड खा, ठीक है। अब उसके बाद हम बात कर लेते हैं चैप्टर्स की, कौन कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं। सबसे पहले हम गद्य की बात कर लेते हैं। तो गद्य में आपको यहाँ पर कुल सिर्फ चार चैप्टर पढ़ने हैं, पहला, तीसरा, चौथा और छठा। पहला है वासुदेव शरण अग्रवाल का राष्ट्र का स्वरूप, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का अशोक के फूल, प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी का भाषा और आधुनिकता, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की तेजस्वी मन के संपादित अंश। ये चारों चैप्टर आपको इस बार पढ़ने हैं गद्य में। काव्य की हम बात करें या पद्य की, तो इसमें आपको कुल मिलाकर के सात चैप्टर पढ़ने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। रामधारी सिंह दिनकर के अभिनव मनुष्य, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध के पवनदूतिका, मैथिली शरण गुप्त की केकई का अनुताप, जयशंकर की श्रद्धा मनु, सुमित्रा नंदन पंत की नौका विहार और बापू के प्रति, महादेव वर्मा के गीत, सच्चिदानंद हीरानंद बादशाह का मैंने आहुति बनकर देखा और हिरोशिमा। तो ये सातों चैप्टर आपको जो है इस बार पढ़ने हैं, यहाँ पर चारों पढ़ने हैं गद्य में। कथा साहित्य में आपको तीन चैप्टर पढ़ने हैं यहाँ पर कौन कौन से देखिए, जैनेन्द्र कुमार की ध्रुव यात्रा, फणीश्वर नाथ रेणु की पंचलाइट और अमरकांत की बहादुर, ये तीनों चैप्टर आपको पढ़ने हैं, पहला, दूसरा और चौथा। अब खंड काव्य जो आपकी सहायक पुस्तक है उसकी हम बात करें तो ये आपको पता है कि जिलेवार होती है, ठीक है, उसका संस्कृत की बात करेंगे। अगर आपका जिला इनमें से कोई सा है, कानपुर, जौनपुर, मुरादाबाद, फैजाबाद, एटा, ललितपुर, तो इसमें आपको मुक्ति युग, मुक्ति यज्ञ पढ़ना है, ठीक है, जिसके लेखक हैं श्री सुमित्रानंदन पंत। उसके बाद अगर आपका जिला लखनऊ, इटावा, बलिया, बिजनौर, झांसी, बदायूं, प्रतापगढ़, रामपुर या पीलीभीत में से कोई सा है तो आपको सत्य की जीत पढ़नी है, जिसके लेखक हैं श्री द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी। अगर आपका जिला इनमें से कोई सा है, वाराणसी, बुलंदशहर, मथुरा, मुजफ्फरनगर, फतेहपुर, उन्नाव, देवरिया, तो आपको रश्मि रथी पढ़ना है, जिसके लेखक हैं रामधारी सिंह दिनकर। अगर आपका जिला इनमें से कोई सा है, प्रयागराज, अलीगढ़, सहारनपुर, फर्रुखाबाद, मैनपुरी, तो आपको पढ़ना है यहाँ पर आलोक व्रत, जिसके लेखक हैं श्री गुलाब खंडेलवाल। अगर आपका जिला आगरा, गोरखपुर, बरेली, सुल्तानपुर, जालौन, लखीमपुर खीरी, गोंडा, शाहजहाँपुर, बाराबंकी है, तो आपको पढ़ना है यहाँ पर त्यागपथी, जिसके लेखक है श्री रामेश्वर शुक्ल अंचल। अगर आपका जिला मेरठ, आजमगढ़, बस्ती, रायबरेली, हरदोई, बांदा, बहराइच, हमीरपुर, इनमें से कोई सा है तो आपको श्रवण कुमार पढ़ना है, जिसके लेखक हैं शिव बालक शुक्ल। तो ये सब सिलेबस आपका हिंदी का सत्तर परसेंट का है। और लास्ट में संस्कृत की हम बात करें, संस्कृत में आपके दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा, छठा, सातवां, सिर्फ छः चैप्टर आपके जो पढ़ने हैं। पहला आत्मज्ञ एवं सर्वज्ञ, दूसरा संस्कृत भाषा महत्वम, अगला जातक कथा, सुभाषित रत्नानि, महामना मालवीय, पंचशील सिद्धांत। ये जो छः चैप्टर आपको संस्कृत में पढ़ने हैं। तो board exam की तैयारी जो यहाँ पर करनी शुरू कर दीजिए, इसी चैनल पर कराई जाएगी। और क्लास ट्वेल्थ के बाकी सब्जेक्ट के सिलेबस हमने अपलोड कर दिए हैं, प्लेलिस्ट सेक्शन में आप जाकर देख लीजिएगा, वहाँ पर आपको मिल जाएगा प्ले लिस्ट, जिसका नाम है class twelfth thirty percent reduce syllabus दो हज़ार बाईस तेईस यूपी बोर्ड। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, जय हिंद।